तो देखिए दोस्तों, मैंने आज बनाया है बच्चों के लिए बहुत टेस्टी सा, हेल्दी सा लंच। और लंच ऐसा कि मात्र 10 मिनट में बनकर रेडी हो जाएगा। आपको कोई इसके लिए तैयारी पहले से नहीं करनी है, बहुत झटपट से बनकर ये रेडी हो जाता है। सुबह की जो भागम भाग होती है ना, बच्चों का लंच वगैरह देना होता है, उसके लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी है। तो जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मोनिका अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। तो मैंने ले ली थी एक कप सूजी और एक कप ले ली थी इसमें दही। दही और सूजी को मिक्स करके रख दिया है। ये ले लिए, थोड़े काट लिए बीन्स चॉपर में। आप इसको चॉपर में करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वरना सब्जियां आप बारीक बारीक हाथ से भी चॉप कर सकते हैं। एक ले लिए शिमला मिर्ची, आपके पास प्याज है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास इसमें गाजर वगैरह है तो वो भी ऐड किया जा सकता है। प्याज आज बच्चों ने मना कर दिया था कि मम्मी इसमें प्याज मत डालना, आप इसको आज शिमला मिर्च के साथ ही बना दो। तो मैंने जैसा बच्चों की चॉइस होता है ना, हमेशा मैं वैसे ही कर लेती हूँ। अगर बच्चों का मन होता है कुछ खाने का, जैसे मैं बना रही हूँ, बच्चे देखते रहते मम्मी बना क्या रही हो, तो उसी अकॉर्डिंग मैं कर लेती हूँ, ज़्यादा तामझाम नहीं करती हूँ। और ये सिंपल सा बिना बहुत कम ऑयल में बनने वाला एकदम लंच है और हेल्दी सा, तो आप इसको बेफिक्र होकर अपने बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हो और बच्चे आपके ना पूरा टिफ़िन फिनिश करके आएंगे। मेरे बच्चों को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है, आपके बच्चों को भी पसंद आएगा। अभी क्या करेंगे, तीखेपन के लिए मैंने दो हरी मिर्ची डाल दी है और इसको भी बारीक बारीक चॉप कर लेंगे इसी में डाल के। पहले मैं भूल गई इसमें डालना। और आपके बच्चे अगर तीखा खाते हैं तो ऐड कीजिएगा, नहीं खाते तो आप नमक के साथ भी इसको बना सकते हैं, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, तभी भी ये बहुत टेस्टी लगता है। मिर्च भी हमारी चॉप हो चुकी है। अब देखिए कितना महीन ये हो गया है। अगर हम इसको इतना महीन कर लेंगे ना तो इसमें क्या होगा ना, फैलाने में हमें आसानी रहेगी। तो इसी तरीके से आप बिल्कुल बारीक बारीक सब्जियां हाथ से भी चॉप कर सकते हैं, फिर ऊपर से भी आप टॉपिंग लगा सकते हैं। मैं इसी में मिक्स कर देती हूँ क्योंकि चॉपर से बारीक हो जाता है तो फैलाने में ज़्यादा प्रॉब्लम होती नहीं है, तो इसीलिए मैं चॉपर में कर लेती हूँ। आप हाथ से भी कर सकते हैं या फिर मिक्सी में भी हल्का सा इसका पेस्ट टाइप का बना के भी डाल सकते हैं अगर बच्चे ज़्यादा छोटे हैं, क्योंकि वैसे ना बच्चे ज़्यादा सब्जियां खाते नहीं हैं, बच्चे को सब्जियां दिखेंगी तो वो निकाल कर साइड कर देते हैं। बट अगर आप इस तरीके से खिलाओगे बच्चे सब्जियां खा भी लेंगे और उनको पता भी नहीं चलेगा, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। मैं इसी तरीके से बच्चों को बनाकर खिलाती हूँ। अभी क्या करेंगे, दस मिनट इस सूजी ने रेस्ट कर लिया था तो उसमें ये मैंने डाल दिया है सब्जियाँ और इसकी कंसिस्टेंसी जो है हम एडजस्ट कर लेंगे, जितनी थिकनेस हमें इसकी रखनी है। पानी डालेंगे और थोड़ा सा इसको रनी कर लेंगे, क्योंकि ये बहुत सूजी फूल गई थी ना दही में डालने के बाद, तो इसीलिए हम इसको इस तरीके का कर लेंगे जिससे कि फैलाने में थोड़ा आसानी हो जाए। अच्छे से इसको फेंट लेंगे, एक से दो मिनट फेंटेंगे जिससे कि सूजी, सब्जी और जो पानी वगैरह हमने ऐड किया ना वो सब इसमें मिक्स हो जाए। अभी स्वाद अनुसार डालेंगे इसमें नमक, और नमक डालने के बाद भी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए नमक डाल दिया है, अच्छे से मिक्स हो गया है ये। मिक्स होने के बाद इसको रख देते हैं थोड़ा देर और उसके बाद हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। और हाँ गाइस, वीडियो देखने के बाद अगर वीडियो का कोई भी पार्ट आपको अच्छा लग जाता है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और हाँ, चैनल पर नए हैं ना तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अच्छी वीडियो देखने के लिए।
मेरी एकदम सिंपल सी रेसिपी होती है, ज़्यादा दिक्कत, ज़्यादा तामझाम वाली रेसिपीज़ मेरी नहीं होती हैं। तो ये देखिए मैंने नॉनस्टिक तवा इधर चढ़ा दिया है, हल्का सा वो गर्म हो जाएगा, उसको पोंछ लिया है कपड़े से। इधर मैंने ले लिया एक इनो का शैसे। अगर इसको एक टी स्पून ये इनो निकलता है इसमें एक शैशे में, थोड़ा इसको पानी डाल के एक्टिवेट कर लेंगे। मैंने वही दही वाला जो कटोरा रखा था ना, बाउल रखा था, मैंने उसी से पानी इसमें ऐड कर दिया है। और आप ना इसकी जगह अगर आपके पास इनो नहीं है, आपके पास जो मीठा सोडा तो ना खाने वाला सोडा, एक चुटकी के करीब वो डाल दीजिएगा और उसके ऊपर डाल दीजिएगा लेमन जूस, तभी भी ये बहुत टेस्टी बन जाता है। उससे भी ये अच्छे से इसमें जाली बन जाती है। हमें बेसिकली इसमें जाली बनानी है। अभी ये तवे पे ऑयल डाल के टिश्यू पेपर से क्लीन कर लिया और उसके बाद इसको अच्छे से फैला दिया। देखिए कितने स्मूथली ये फैल रहा है ना, क्योंकि हमने इसमें सब्जियां बारीक करके डाली है। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप इसको पहले ऐसे फैला लीजिए और उसके बाद इसमें ऊपर से सब्जियां लगा दीजिए। तो ऊपर से डाल दिए इसमें ऑयल और मैं वीडियो को बिल्कुल भी कट नहीं करूँगी, आपको डायरेक्टली दिखाऊंगी कि इस तरीके से हमारे जो उत्तपम है ये सिक रहा है। बेसिकली इसको सूजी का उत्तपम आप बोल सकते हैं, आपको जो इसका मन करे आप इस नाश्ते को आप नाम दे सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल एकदम सतह जो ऊपर वाली है ना बिल्कुल एकदम ड्राई हो जाएगी, उसके बाद ही हमें इसको टर्न करना है। देखिए पूरे अच्छे से सीख गए हैं ना और अच्छे से ये टर्न हो गया है। अलट पलट के इसको दोनों तरफ से सेक लेंगे। अच्छा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा ये, ज़्यादा गोल्डन भी नहीं होगा, हल्की सी चित्ती आ जाएंगी, उसी में ये सीख जाएगा। और ये एकदम सॉफ्ट का सॉफ्ट ही बना रहता है, ज़्यादा हार्ड नहीं होता, बच्चों को खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। गरम गरम तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता ही है, लेकिन ठंडा होने के बाद भी ये टेस्टी ही रहता है, ज़्यादा इसके टेस्ट में अंतर नहीं आता है। देखिए मैंने बनाकर रेडी कर लिया, अभी दूसरा भी मैं फैला के आपको दिखा देती हूँ कि दूसरा भी मैं इसी तरीके से बना लूँगी। और मैं सारे ही ये जो डोसे हैं या फिर स्पॉन्ज डोसा इसको आप बोल सकते हैं, वो मैं फैलाकर उत्तपम रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने ये भी फैला लिया है और इसकी भी सतह ऊपर से एकदम ड्राई हो गई है, तो मैंने इसको टर्न कर, आपने देखा कि कितने कम ऑयल में मैंने ये नाश्ता बनाकर रेडी कर दिया, बच्चों का लंच बनाकर रेडी कर दिया। और बच्चों के लिए हेल्दी हेल्दी वर्जन है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है, हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी है। सब्जियां वगैरह भी मैंने इसमें ऐड की हुई है, तो आप इस तरीके से बच्चों को टिफ़िन दे सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और मेरे बच्चों को तो ना बहुत ज़्यादा पसंद आता है। इसी टाइप का लंच मैं बनाकर दे देती हूँ। और सुबह की जो भागम भाग रहती है, मात्र दस मिनट में बनने वाला लंच है, ज़्यादा इसके लिए कोई तैयारी पहले करके नहीं रखनी होती। आपके पास समय नहीं है, कम समय है, तो आप इस तरीके से बनाकर दे सकते हैं। तो ये देखिए मैंने ब्रिटानिया केक रख दिया आज बच्चों के टिफ़िन में, तो मैंने रख दिया ये केक, उसमें रख दिया थोड़ी सी केचप। आपके पास कोई भी चटनी, ग्रीन चटनी है, बच्चे खा लेते हैं, फिर थोड़े बड़े हैं तो आप वो भी रख सकते हैं। और ये रख दिए हैं मैंने इसमें इनके उत्तपम। तो आपको कैसी लगी ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। देखिए मैंने रख दिए हैं ये, और मैं आपको पास से भी दिखाती हूँ। देखिए कितने एकदम सॉफ्ट जालीदार बने हैं ना ये, बहुत स्पॉन्ज एकदम। देखिए पहले हम रुमाल की तरह फोल्ड हो रहे हैं ना, ऐसे खुल जाएंगे, ऐसे ही ये फोल्ड हो जाएंगे, इतने अच्छे बनकर ये रेडी हुए हैं।
मैं बिल्कुल पास से आपको दिखा रही हूँ जूम करके कि देखिए कितना सुंदर हमारा ये लंच बॉक्स बनकर रेडी हुआ है। बच्चों का तो मन खुश हो जाता है इस टाइप की चीज़ें देखकर। मेरे तो बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं कुछ अलग सा देखकर। डेली रोटी सब्जी या पराठा तो बच्चों को नहीं पसंद आता है, रोटी सब्जी भी देते हैं, लेकिन एक हफ्ते में एक या दो बार मैं ऐसे भी दे देती हूँ, उनको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो ये देखिए मैंने उनका दोनों का टिफ़िन पैक कर दिया है। तो कैसी लगी आज की मेरी टिफ़िन रेसिपी आप कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और आज सुबह की भागम भाग जो होती है उसमें बहुत जल्दी बनकर ये रेडी होता है। चलिए बाय बाय दोस्तों, जय Shri Krishna, thanks for watching.